यार इनियोस ग्रुप सांस तो लेने दो भैया, एक एक डील की जो खुशी है वो हम सेलिब्रेट भी नहीं कर पा रहे हैं। एक डील का कंप्लीशन पे हम अच्छे से ब्रैग भी नहीं कर पा रहे, तुम यहाँ दूसरी डील शुरू कर शुरू कर दे रहे हो यार। भाई this is not Manchester United that you know जो दस साल से ग्यारह साल से हम फॉलो करते आ रहे थे। मज़ा नहीं आ रहा यार, कम से कम एक महीने एक डील को घसीटो तो। मतलब यहाँ तुमने कल लेनी योरो की डील अनाउंस की और तुम दो घंटे के अंदर तुमने मैनुअल उगार्ते के साथ पर्सनल टर्म्स एग्री वगैरह करके और उसको भी पब्लिसाइज करा दिया। भाई इस चीज़ के लिए रेडी नहीं है, हम रेडी नहीं है, हमारे राइवल्स रेडी नहीं है। भाई राइवल्स की फटी पड़ी है कि कर क्या रही है MANCHESTER UNITED। देखो फुटबॉल पिच पे जो होगा सो होगा, लेकिन अभी तक तो यूनाइटेड जो बैटल्स होती थी वो ट्रांसफर मार्केट में भी हार रहे होते थे, क्योंकि उनको पता था एक प्लेयर के पीछे जाएंगे और इस चक्कर में ओवर पे करके आएंगे। तो अब यहाँ पर आप देखो, मतलब एक टाइम पे साइमल्टेनियसली कितनी सारी चीज़ें हो रही हैं। आप देख रहे हो यहाँ पर ट्रांसफर नेगोशिएशन चल रहे हैं, then आप आउटगोइंग्स को भी डील कर रहे हो, उसके बाद आप ये देख रहे हो कि आप बैकरूम स्टाफ में क्या क्या चेंजेस कर सकते हो। दे, ये देखो फुटबॉल क्लब रन करने का तरीका तो यही होता है, लेकिन यूनाइटेड इस तरीके से रन नहीं होती थी। आज से हमने 18 साल पहले तक और अभी तक देखा था कि भाई यहाँ जो चीज़ें होती थी वो बहुत ही आप बोलोगे मनी माइंडेड बेसिस पे होती थी, ना कि यहाँ पर आपके फुटबॉल माइंड बेसिस पे होती थी। और ये क्लियर कट एग्जाम्पल है, ये आपको बता रहा है, ये क्लियर पिक्चर है कि क्यों ज़रूरी होते हैं भाई फुटबॉलिंग ब्रेन्स एक क्लब के अंदर। बट रुको रुको, ट्रांसफर्स के अलावा तुम्हारे लिए एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। तुमको अगर यहाँ पर इंटरनेशनल किट्स चाहिए एट द चीपेस्ट प्राइस लेकिन बेस्ट क्वालिटी की, तो मेरे पास सॉल्यूशन तुम्हारे लिए। देखो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है लिंक, पिन कमेंट में भी लिंक डाल दूंगा, उस वेबसाइट को विजिट करो जाकर। और यहाँ पर डिस्काउंट की ज़रूरत भी नहीं, क्योंकि इतना हैवी डिस्काउंट ऑलरेडी हम तुम्हें प्रोवाइड कर रहे हैं ना कि कोई कूपन कोड की जरूरत पड़ेगी भी नहीं। तो आज ही जाओ अपने लिए शानदार ये जर्सी जो मैं पहने बैठा हूँ, जो पीछे टंगी है ना, उसी वेबसाइट से हैं, तो जाओ और जाकर ऑर्डर करो एंड अपना थोड़ा वार्डरोब अपग्रेड करो यार। और हाँ, सिर्फ इंटरनेशनल किट्स नहीं, यहाँ पर तुम्हें जो क्लब लेवल किट्स हैं वो भी मिल जाएंगी। तो without wasting any time go over to that website and check out that website और plus place your orders right now. अब देखो कल लेनी योरो की डील कंप्लीट की है, रिपोर्ट्स निकल कर आई हैं यहाँ पर कि लेनी योरो के ऊपर प्रेशर बना रही थी लिल के एक्सेप्ट करो ऑफर वरना हम तुम्हें पूरी साल बेंच पे रखेंगे। अब उसमें कितनी सच्चाई है कितनी सच्चाई नहीं है वो तो अब लिल जाने भगवान जाने, लेकिन यहाँ पर लेनी योरो की साइनिंग से हमने एक स्टेटमेंट ज़रूर दिया है कि हाँ हम you know भले हमने एक्स्ट्रा पे किया है बट हम प्लेयर्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा मैनुअल उगार्ते की डील अभी आप बोलोगे यहाँ पर पर्सनल टर्म्स पे एग्री हो गई है। बहुत सारे लोग यहाँ पे इस चीज़ का रोना रो रहे हैं कि अरे यार हम जाओ नेवेस को क्यों नहीं साइन कर रहे हैं। भैया मैनुअल उगार्ते की डील आपकी 40 मिलियन में पूरी हो जाएगी अगर होती है तो, या 35 से 40 के बीच में हो जाएगी। वहाँ आपको जाओ नेवेस के लिए कम से कम 80 मिलियन पे करने पड़ेंगे। इतना पैसा कहाँ से लेकर आओगे दोस्त? पॉइंट तो वही है कि यहाँ पर लोग मुंह फाड़ने से पहले समझ ही नहीं कि वो किस प्लेयर की डिमांड रख रहे हैं सामने। आप बेनफिका के साथ डील करने जाओगे, बेनफिका आपको रुला लेगी, जैसे उन्होंने एंजो फर्नांडिस के केस में चेल्सी को रुलाया था।
जैसे उन्होंने यहाँ पर लिवरपूल को डार्विन न्यूनेस के केस में रुलाया था। हर बार आप देखोगे बेनफिका अपने प्लेयर्स को यहाँ पर ओवर द टॉप उस पर जाके वेज वेज बिल पे एंड ओवर द टॉप जाके सैलरी पैकेज पे बेचती है, तो उनके साथ डील करना आसान नहीं है। उगारते की डील इसलिए ज़्यादा आप बोलोगे ईजी लग रही है अभी हमें, क्योंकि यहाँ पर मैनुअल उगारते क्लब छोड़ के जाना चाहते हैं, प्लस पीएसजी खुद उनसे मूव करना चाहती है। अच्छा, यहाँ पर मथाइस डिलिट के को लेकर मैंने आज से दो दिन पहले स्ट्रीम पे बोला था कि I am hundred percent confident that Matthijs de Ligt will join Manchester United, और उस चीज़ की पॉसिबिलिटी रूल आउट नहीं की है फैब्रिजियो रोमानो ने। यहाँ पर आपके सैमुअल लर्कस, फैब्रिजियो रोमानो, ये सब हर कोई यही रिपोर्ट कर रहा है कि यूनाइटेड ने यहाँ पर अभी डिलिट वाली डील पे गिव अप नहीं किया है। They still are very much interested in bringing Matthijs de Ligt to Old Trafford. अब मैं अभी भी बोलूँगा यहाँ पर एक सेंटर बैक लाने के बाद आपकी सिचुएशन स्टेबल नहीं हो गई है, आपको एक वर्ल्ड क्लास क्वालिटी का सेंटर बैक और चाहिए होगा, और उसमें मथाइस डिलिट का नाम सबसे ऊपर है, क्योंकि इनासियो वगैरह के लिए आपको थोड़ा ज़्यादा पे करना पड़ेगा, इसीलिए हम वहाँ जा नहीं रहे हैं। अच्छा, सरप्राइजिंगली कैलेफ्योरी वाली सिचुएशन ना बड़ी इंटरेस्टिंग हो गई, क्योंकि कैलेफ्योरी की जो डिमांडिंग प्राइस थी आपके आ, उनके पेरेंट क्लब की तरफ से वो थी यहाँ पर 35 मिलियन, लेकिन यूरोस के बाद उसकी डिमांडिंग प्राइस हो गई है 50 मिलियन, और आर्सेनल वो 50 मिलियन का जो फिगर है वो मैच करना नहीं चाहती। तो यहाँ पर अभी ऐसा लग रहा है कि शायद कैलेफ्योरी टू आपकी आर्सेनल वाली डील कोलैप्स हो सकती है, और यहाँ पर आपके जो बाकी क्लब्स हैं वो इस सिचुएशन पे कैपिटलाइज कर सकते हैं। अब आपको पता है लिवरपूल एक सेंटर बैक की खोज में है, इसीलिए वो लेनी यूरो में इंटरेस्टेड थे और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे। इवन रियल मैड्रिड यहाँ पर इंटरेस्टेड है आपके सेंटर बैक्स में, तो मैड्रिड के पास यहाँ पर Calafiori, Antonio Silva, Goncalo Inacio, इन सेंटर बैक्स का नाम आप डाल सकते हो, इवन स्कल्विनी का नाम आप डाल सकते हो। बट स्कल्विनी से प्रॉब्लम ये कि यहाँ पर वो इंजरी के चलते यूरोस खेल नहीं पाए थे और कब तक आएंगे वापस यहाँ पर फुटबॉलिंग सीन पे वो अभी कंफर्म नहीं है। लेकिन यूनाइटेड यहाँ पे अपने इनकमिंग्स की बात कर रही है वो तो है, बट उसके साथ साथ यहाँ पर आप ये देखो कि वो आउटगोइंग्स पे भी लगातार काम करे जा रहे हैं। एरिक्सन के कॉन्ट्रैक्ट में एक साल बाकी है। यहाँ पर कल फैब्रिजियो ने रिपोर्ट किया है कि या तो कैसेमीरो या तो आपके स्कॉट मैकटोमिने बेचे जाएंगे और तब जाकर मैनुअल उगार्ते के लिए जगह बन पाएगी स्क्वाड में। और आई वोंट बी सरप्राइज, सही बताऊं तो यहाँ पर अगर आप देखोगे कि MANCHESTER UNITED यहाँ पर स्कॉट मैकटोमिने को सेल करती है, और उसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न ही ये होगा कि यहाँ पर स्कॉट मैकटोमिने आपके एक सेलेबल एसेट हैं। कैसेमीरो के केस में अगर आपके पास नहीं है यहाँ पर ऑफर आपके सऊदी लीग से, तो शायद आप उतना पैसा ना ऐंठ पाओ जितना आप ऐंठना चाहते हो। बट स्कॉट मैकटोमिने के लिंक्स आ रहे हैं भाई आपके टर्किश लीग से, स्कॉट मैकटोमिने के लिंक्स आपके with in the premier league भी आ रहे हैं। तो उस केस में क्या मैकटोमिने के लिए यूनाइटेड बज करेगी? एंड यहाँ पर क्या यूनाइटेड आप बोलोगे 35 मिलियन का जो उनका डिमांडिंग प्राइस है उससे नीचे है, क्योंकि अभी जो पेमेंट मिल रहा है वो है 25 मिलियन का। 25 मिलियन तो आई डोंट थिंक कि यहाँ पर एक डिसेंट अमाउंट है for the for a player like Scott McTominay, because last year he was on the score sheet and वो बंदा क्लच मोमेंट प्रोड्यूस करता है। तो यहाँ पर अब देखना होगा कि यूनाइटेड कितने पैच पैकेज पे स्कॉट मैकटोमिने से मूव ऑन करती है। अच्छा सारी बातें यूनाइटेड के रिलेटेड ही नहीं है, कुछ बातें यहाँ पर बार्सिलोना के एंड से भी निकल के आई हैं। पहली बात तो भाई बार्सिलोना निको विलियम्स को वाकई में लेके आना चाहती है और निको विलियम्स की डील को पूरी करने के लिए यहाँ पर आप जेरार्ड रोमेरो जो आपके one of the reliable sources हैं वो ये चीज़ रिपोर्ट कर रहे हैं कि एक सुपरस्टार प्लेयर बिकेगा। उन्होंने ये भी क्लियर कर दिया कि वो सुपरस्टार प्लेयर आपके गुंडोगन नहीं होंगे। अब सवाल ये खड़ा होता है कि वो सुपरस्टार प्लेयर आखिरकार है कौन, क्योंकि यहाँ पर आपको फ्रेंकी डियोंग दिख रहे हैं, नया कॉन्ट्रैक्ट एग्री नहीं करने वाले वो। अभी अभी तो कोई सिचुएशन है भी नहीं कि फ्रेंकी डियोंग नया कॉन्ट्रैक्ट एग्री करेंगे। तो क्या फ्रेंकी डियोंग इस सीजन में, इस विंडो में बेचे जाएंगे, या रोनाल्ड अराहो बेचे जाएंगे, या फेरान टोरेस बेचे जाएंगे, या रफीनिया बेचे जाएंगे? क्योंकि आप अगर देखोगे तो सबसे ज़्यादा पैसा उनको दो प्लेयर से मिलेगा, one is Frenkie de Jong, the other one is Ronald Araujo. अब अराहो इंजर्ड हो गए हैं, वैसे तो बायर्न म्यूनिख के रडार पर थे वो, इसीलिए बायर्न अराहो से मूव करके अब जॉनथन टाह पे चली गई है। और आप यहाँ पर देख रहे हो कि फ्रेंकी डियोंग के लिए यूनाइटेड दो साल लगातार इनके पास गई थी, लेकिन इन्होंने बेचने की कोशिश की, लेकिन फ्रेंकी डियोंग ने एग्री करने की कोशिश नहीं की वो कॉन्ट्रैक्ट। अब क्या यहाँ पर बार्सिलोना ये जो पूरा आप बोलोगे मूव है वो फोर्स करने की कोशिश करेगी? क्या फ्रेंकी डियोंग को मार्केट में उतारेगी बार्सिलोना? फ्रेंकी डियोंग को यहाँ पर अब ये चीज़ एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कि शायद उनके जो डेज हैं एट बार्सिलोना वो नंबर्ड हैं। और यहाँ पर इवन एक रूमर आया है कि पेड्री भी वो नाम हो सकते हैं जिनको बार्सिलोना ऑफलोड करने के बारे में सोच सकती है। अब देखो यार, बार्सिलोना फैंस का मुझे पता है फ्रेंकी डियोंग से काफ़ी ज़्यादा लगाव है। फ्रेंकी डियोंग उनके one of the favourite midfielders, उनको लगता है कि फ्रेंकी डियोंग के साथ वो फ्यूचर में चैंपियंस लीग और आपकी ला लीगाज लगातार जीत सकते हैं। पेड्री के केस में यहाँ पर बारसा फैन बेस थोड़ा सा बटा हुआ है। पेड्री के केस में यहाँ पर बारसा फैन बेस को लगता है कि पेड्री के जो इंजरी इशूज़ हैं उसके चलते पेड्री को इस वक्त पे सेल कर देना सबसे बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन होगा। लेकिन यार पेड्री अभी बहुत यंग है, फ्रेंकी डियोंग आपके अब उस एज ब्रैकेट में है जहां पर अगर एक दो साल और उन्होंने परफॉर्मेंस नहीं दी और अगर एक साल और रुकते हैं तो फिर तो free एजेंट के तौर पे उनको आपको बेच मतलब जाने जाने देना ही पड़ेगा। तो इस वक्त पे यहाँ पर अगर कॉन्ट्रैक्ट एग्री करने के लिए राजी नहीं है आपके फ्रेंकी डियोंग, तो आपको फिर फ्रेंकी डियोंग के ऊपर गैम्बल खेलना पड़ेगा और आपको यहाँ पर उनको बेचना पड़ेगा। अराहो बिक सकते थे, अच्छे अमाउंट में बिक सकते थे, लेकिन अराहो की इंजरी के चलते ये पूरा सिनेरियो चेंज हो गया है। फ्रेंकी डियोंग भी इंजर्ड हुए यूरोस से पहले, लेकिन अब फ्रेंकी डियोंग फिटनेस गेन कर रहे हैं। मेरे ख्याल में अगर मार्केट में डिमांड आती है फ्रेंकी डियोंग प्रोफाइल प्लेयर की, तो यहाँ पर शायद बार्सिलोना फ्रेंकी डियोंग को बेच दे। अब देखो लिवरपूल के केस में काफ़ी चीज़ें आप बोलोगे यहाँ पर अतरंगी चल रही हैं। लिवरपूल यहाँ पर बैकफुट पे होती जा रही है क्योंकि फ्रेंकी, आप यहाँ पर देखोगे ट्रेंट आर्नल्ड यहाँ पर हेविली लिंक्ड हो रहे हैं रियल मैड्रिड से, एंड रियल मैड्रिड ने अपना पूरा फोकस अभी ट्रेंट आर्नल्ड पे शिफ्ट कर लिया है। Trent is very tempted with the move. अब पता है वैसे अगर नॉर्मल डेज होते, क्लॉप होता है यहाँ पे, तो शायद इस इस ट्रांसफर रूमर को इतनी हवा ना मिलती, ट्रांसफर रूमर के बारे में इतनी बात नहीं हो रही होती। इस वक्त पे सबसे ध्यान देने वाली चीज़ ये कि आर्ने स्लॉट की लिवरपूल क्या होगी, उन, उनमें कौन कौन से प्लेयर्स यहाँ पर आपके लॉन्ग टर्म विजन को मैच करेंगे, वो अभी किसी को पता नहीं है। और यही एक सबसे बड़ा मेन रीज़न है क्यों यहाँ पर ये जो रूमर्स हैं वो तूल पकड़ रहे हैं। अब रियाल मैड्रिड के पास कार्वाहाल है, लेकिन रियाल मैड्रिड के पास कार्वाहाल के अलावा यहाँ पर आप देखोगे सिर्फ वास्केज है और वास्केज वो क्वालिटी होल्ड नहीं करते। अगर यहाँ पर ट्रेंट आर्नल्ड इस प्रोजेक्ट पे काम करना चाहते हैं मैड्रिड के साथ, आई थिंक रियाल मैड्रिड फिर यहाँ पर आएगी और ट्रेंट को लेके जाना चाहेगी डेफिनेटली, बट उससे पहले उन्हें ट्रेंट के साथ पर्सनल टर्म्स एग्री करने पड़ेंगे। बड़ा अलग सा सिनेरियो चल रहा है यहाँ पे अभी लिवरपूल के लिए, क्योंकि लिवरपूल कोई साइनिंग भी नहीं कर रही है, उनके जो ट्रांसफर टारगेट्स हैं वो दूसरे लेके जा रहे हैं। तो यहाँ पर अब अगर उनका जो स्टार बॉय है, जो पोस्टर बॉय है इस पूरे प्रोजेक्ट का, अगर वो चला जाता है क्लब से तो कितना बड़ा झटका लगेगा यहाँ पर आपके लिवरपूल के इस प्रोजेक्ट को। और फिर यहाँ पर माइकल एडवर्ड्स के होने के बावजूद अगर ये चीज़ें होती हैं तो फिर लिवरपूल फैंस किस तरीके से रिएक्ट करेंगे। ऑल्सो ये अगर सिनेरियो प्लॉट होता है और इवन सिर्फ रूमर ही चल रहे हैं तो फिर ये आर्ने स्लॉट के ड्रेसिंग रूम को बहुत ज़्यादा अनसेटल कर सकता है। तो अभी ट्रांसफर मार्केट में जो हंगामा चल रहा है भाई, it's one to watch out for. Every big club is going after players, but not every player, every, every club is able to basically get the number one targets on board. United on the other hand, they are working like a serious club now, and I am pretty pretty glad that हमने यहाँ पर जो फुटबॉलिंग ब्रेन्स थे वो अपॉइंट किए और उसके बाद हमारा जो फुटबॉल ऑपरेशंस हैं वो अब बेटर डायरेक्शन में मूव कर रहा है। और अगर इसी तरीके से हम काम करते रहे, आई थिंक आने वाले दो तीन सालों के अंदर यहाँ पर एक पीएल टाइटल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर प्रोजेक्ट का डायरेक्शन सही होगा और अगर लोग सही होंगे आपके मैनेजमेंट लेवल पे और कोचिंग लेवल पे, फिर आप वो चीज़ डिलीवर कर सकते हो जो आप इतने दिन से अचीव करना चाहते थे। बट आपके हिसाब से यहाँ पर मथाइस लिट और मैनुअल उगार्ते के अलावा आप कौन सा प्लेयर चाहते हो जो कि यूनाइटेड ज्वाइन करे, और आपको कब तक लगता है कि यहाँ पर उगार्ते और मथाइस लिट की डील पूरी हो जाएंगी? और बार्सिलोना फैन से मेरा सवाल है कि अगर आपको एक प्लेयर बेचना ही पड़े तो वो कौन सा प्लेयर होगा जिसके लिए आप यहाँ पर निको विलियम्स को लेकर आ पाओ जिसके जाने के बाद? और यहाँ पर लिवरपूल और रियाल मैड्रिड के बीच में जो टसल चल रहा है अभी ट्रेंट आर्नल्ड को लेकर, क्या लिवरपूल यहाँ पर ट्रेंट को रोक पाएगी या फिर ये डील स्नैच कर ले जाएगी रियाल मैड्रिड? ऑल्सो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए लेटेस्ट ट्रांसफर अपडेट्स के लिए और यहाँ पर रोज़ लाइव स्ट्रीम के लिए। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे लाइव रात में लाइव स्ट्रीम के ऊपर। ध्यान रखिए अपना, बाय बाय, टेक केयर।